तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. शुरू करते हैं पहले फ्राइडे नाइट smackdown की viewership से। कल smackdown का एक और नया एपिसोड खत्म हुआ था, इसकी viewership बढ़ी है या फिर घटी है वो हम जान लेते हैं। पहले आप लोग कमेंट करके बता दो कि आपके हिसाब से एक्सपेक्टेड viewership क्या होनी चाहिए एंड आपको एपिसोड कैसा लगा था। अब बात करते हैं एक्चुअल नंबर्स की, तो लास्ट वीक से viewership डाउन है। अब मैंने आपको बहुत पहले ही कहा है कि smackdown की viewership डाउन भी होती है तो दो मिलियन के नीचे नहीं जाती है, तो ये वहाँ पे वही सीन आ रहा है। एंड लास्ट वीक smackdown की viewership two point two four nine या कुछ इतनी मिलियंस थी। इस वीक की viewership लगभग एक लाख घटी है and two point one three six millions कुछ इस वीक के नंबर्स हैं। इस वीक एपिसोड में रोमन रेंस एडवर्टाइज थे, लेकिन इसके बावजूद रोमन नहीं आए, जिसको लेकर फैंस काफ़ी गुस्सा भी थे, जो कि मैंने आपको कल की वीडियो के अंदर बताया भी है। तो ये एक डिसअपॉइंटमेंट थी शो से। बाकी अगर बात करें शो के एंडिंग में, तो शो के एंडिंग में कोडी रोड, सेमी ज़ेन, ऊसो सब थे। ओवरऑल viewership two point one three six million से। आपके हिसाब से क्या ये डिजर्विंग viewership है या फिर नहीं, कमेंट करके आप लोग जरूर से बता सकते हैं। आगे बात करते हैं गाइस हम legado del fantasma के बारे में। इनको लेके रेसलमेनिया के क्या प्लान्स हैं, इसको लेके रिपोर्ट आई है फाइटफुल की। फाइटफुल के सोन रॉस साहब का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ प्लान कर रही है legado del fantasma को लेके रेसलमेनिया के लिए। अब एक्चुअली में क्या प्लान्स हैं, क्या ये कोई मैच होगा या फिर इनका कोई सेगमेंट होगा, इसको लेके कोई अपडेट नहीं है, बट ये होंगे ज़रूर रेसलमेनिया में। अब इसके ऊपर मेरी स्पेकुलेशन ये है कि जो rey mysterio और डोमिनिक का मैच होने वाला है, इससे में कुछ ना कुछ इन्वॉल्वमेंट होगी legado del fantasma की, क्योंकि रिसेंटली हम लोग देख रहे हैं कि सैंटोस एस्कोबार काफ़ी rey mysterio की साइड जा रहे हैं। अभी रिसेंटली हमने smackdown में देखा भी, जजमेंट डे और legado del fantasma का मैच भी हुआ, तो शायद यहाँ पे कुछ इन्वॉल्वमेंट हो सकती है रेसलमेनिया के अंदर। बाकी इन्वॉल्वमेंट रेसलमेनिया के कार्ड में कुछ ना कुछ तो होगी, अब वो मैच के तौर पर हो या फिर किसी सेगमेंट के तौर पर हो या फिर कुछ भी हो, any how somehow W W manage करके इन लोगों को रेसलमेनिया में घुसाने वाली है अकॉर्डिंग टू फाइटफुल सिलेक्ट। आगे बात करते हैं big e लैंगस्टन के बारे में, जो कि लास्ट ईयर से इंजर्ड हैं एंड अनफॉर्चुनेटली अभी तक इनका रिटर्न नहीं हुआ है। ऐसे में गाइस बात करें इनके हेल्थ अपडेट के बारे में, तो big e ने खुद से अपडेट दी है एंड वो कहते हैं कि वो बिल्कुल नॉर्मल है, किसी भी तरीके से उनको किसी भी तरीके के किसी भी प्रिकॉशन को नहीं लेना पड़ रहा है, हर तरीके से वो वेल मेंटेन्ड है एंड सब कुछ सही है। इसी के साथ उनसे सवाल पूछा जाता है एक्सपेक्टेड डब्ल्यू डब्ल्यू return के बारे में, तो big e इसका आंसर करते हैं एंड कहते हैं कि अभी तक उनका जो रिटर्न है वो अनसर्टेन है, उनको नहीं मालूम कि वो कब आएंगे, उन्हें ये भी नहीं मालूम कि वो कभी आएंगे या फिर नहीं आएंगे। वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करके चल रहे हैं। उनका कहना है कि अगर मेरा रिटर्न हो गया तो भी बहुत अच्छी बात है, नहीं होता है तो फिर, फिर भी मैं उसको एक्सेप्ट करके चल रहा हूँ, क्योंकि मेरे साथ बहुत कुछ बुरा हो सकता था। एंड जिस तरीके से उनकी इंजरी थी सही में वो बहुत डेंजरस थी, लाइक आदमी बहुत सीरियस हो सकता है, मैंने आपको उस टाइम बताया भी था। तो big e कहते हैं कि मैं खुश इसी चीज़ में हूँ कि मैं सही सलामत बच गया, बाकी ओवरऑल अगर रिटर्न होता है तो भी अच्छी बात है, नहीं होता है तो फिर उसको एक्सेप्ट करके हम लोग आगे बढ़ेंगे। लेकिन हाँ ये बात तो है भाई, रिटर्न हो चाहे नहीं, लेकिन अगर रिटर्न हो जाता है कभी big e का तो भी उनको काफ़ी, अ, सोच समझ के करना पड़ेगा रसल वगैरह, क्योंकि एक फोबिया टाइप सा हो जाता है कि कहीं फिर से ना हो जाए।
आगे बात करते हैं गाइस, बढ़ते हैं अगली अपडेट के बारे में। rey mysterio को लेकर अपडेट है। hall of fame के अंदर इंडक्ट हो चुके हैं rey mysterio, मतलब अनाउंस हो चुके हैं, इंडक्ट अभी नहीं हुए, इंडक्ट होंगे hall of fame में। तो ऐसे में कौन इंडक्ट करेगा rey mysterio को, ये काफ़ी लोग सवाल पूछ रहे थे। तो भाई इसका जवाब भी आ चुका है एंड इसका जवाब है कोनन। जी हाँ, कोनन आपको मालूम होगा शायद, rey mysterio से काफ़ी हिस्ट्री रही है, काफ़ी पहले की बात है ये, लेकिन अगर नहीं मालूम तो आपको बता दूँ, मैं बता तो दिया मैंने, अब क्या बताऊँ। <laughs> लेकिन कोनन जो है भाई rey mysterio को इंडक्ट करेंगे, ये rey mysterio की ख्वाहिश है। rey mysterio ने ही डब्ल्यू डब्ल्यू वालों को कहा है कि कॉनन मुझे इंडक्ट करे। तो ऐसे यूजुअली डब्ल्यू डब्ल्यू क्या करती है कि जो सुपरस्टार्स होते हैं, जो लेजेंड्स होते हैं, जो डिमांड करते हैं कि मुझे ये इंडक्ट करे, तो वही उनको इंडक्ट करता है। Recent example Undertaker and Vince McMahon थे। तो अभी भाई rey mysterio जो हैं वो चाहते हैं कि कॉनन उनको इंडक्ट करे एंड ऐसा ही होगा, बताया जा रहा है। कॉनन आएंगे rey mysterio को hall of fame में इंडक्ट करने के लिए। Bray Wyatt की बात करते हैं, अगेन Bray Wyatt missing थे फ्राइडे नाइट smackdown के एपिसोड से। ये लगातार दूसरा smackdown हुआ है, एक मंडे नाइट रॉ और ये एक हो गया लाइव इवेंट। लगातार Bray Wyatt missing है डब्ल्यू डब्ल्यू के सोच से, चाहे लाइव इवेंट हो, रॉ हो, smackdown हो, कुछ भी हो। अब इसके पीछे का एक्चुअल आंसर रीज़न क्या है नहीं मालूम है, लेकिन ये जो भी है बहुत गलत चीज़ है, क्योंकि रेसलमेनिया सीजन है, already Bray Wyatt versus Bobby Lashley में कोई इन्वेस्ट नहीं कर रहा है, ऊपर से एक कंपटीटर भी गायब है, तो लोग क्या ही इंटरेस्ट दिखाएंगे, कुछ नहीं दिखाएंगे। लेकिन हाँ, एक क्यू आर कोड आया था smackdown में जो कि आने वाले मंडे नाइट रॉ की तरफ डायरेक्ट कर रहा है, तो देखते हैं शायद वहाँ पे Bray Wyatt आ जाए। लेकिन अभी के हिसाब से smackdown के लिए वो प्लान थे, लेकिन वहाँ से भी मिसिंग थे, बैक स्टेज अगेन Bray Wyatt नहीं थे। आगे बात करने का अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में, एंड ये काफ़ी सारे लोगों को भड़का देगा। बहुत सारे bloodline के फैंस SUPER ANGRY इस चीज़ के ऊपर। जेक the snake Roberts आप लोग जानते होंगे, वो सांप लेके आते थे, उनकी तरफ से काफ़ी ऐसे स्टेटमेंट निकल के सामने आई है जो कि लोगों को गुस्सा दिला रही है। एंड इनका कहना है कि bloodline एक लूज़र है एंड bloodline से ज़्यादा बेटर है ए ई डब्ल्यू की एलीट फैक्शन। अब इस एलीट फैक्शन में कैनी ओमेगा, यंग बक्स थे। अब ये नहीं पता मुझे कि इसमें कभी एडम कोल भी आए थे या फिर नहीं, लेकिन हाँ एलीट के अंदर Kenny Omega and Young Bucks थे। एंड इनका कहना है जेक रॉबर्ट्स का कि bloodline से कई गुना बेहतर है थी एलीट। इसके ऊपर आप लोग अग्री करते हो या फिर नहीं, कमेंट करके बताओ। पूरी रेसलिंग कम्युनिटी जो है भाई चढ़ चुकी है इस चीज़ के ऊपर, जेक स्नेक रॉबर्ट्स के ऊपर, इस स्टेटमेंट को लेके। आपके ऑनेस्ट ओपिनियंस क्या कमेंट करके बताओ। मेरे हिसाब से तो भाई ये कंपेरिजन ही नहीं है, बाकी आप लोग के ऊपर आप क्या कहना चाहते हो। एंड इस वीडियो के लिए इतना ही था। I hopes आपको वीडियो पसंद आई हो। लाइक कर सकते हैं आप लोग अगर वीडियो पसंद आई हो तो, इन्फॉर्मेशन मिली हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाले टाइम में आपको और डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़ अपडेट्स ऐसी मिलती रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।